स्वागता गैस आप सभी का आपके अपनी चैनल टेक्पोग पर आज हम बात करेंगे बोट वर्सिस कलर फिट की यहां पर बोट की वॉच एक्सेंट जिसमें आपको अलेक्सा बेल्टेन मिलता है ऑन दर देन कलर फिट की अल्टरा बर्स जहां पर आपको कॉलिंग फैसलेटी एमेजान पर अभी सेल पर जा रही है तो चेक आउन कर सकते हूं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा दोना ही वॉच इस की कलोफिट अल्टरा बस जो है वह आपकी वह तो अभी 35 पर मिल रही है एमेजान पर बटाकर आपको और कम प्राइज में बाय करना दिस्प्ले की बात करेंगे तो डिस्प्ले की मामले में कहीं ना कहीं दोनों ही वॉच इस अच्छा प्रफॉर्म करती है बट यहां पर अल्टरा बस स्लाइटली आगे है फार बेटर है 1.75 इंचेस की लार्ज इस पिक्सल्स का रिसॉलुशन में आपको 1.69 इंचेस की आज दोनों का विच्छ नहीं मलता है वसी का साथ 2.5D करव ग्लास भी यूज की यूज किया गया बट प्रोटेक्शन का यूज की यूज किया गया वो नहीं बताया है कामपरी ने आगे हम बात करें यहां पर 326 पिक्सल पर इंच की आपको शापनेस देखने को मिल जाती है और साथ ही में यहां पर 500 नेट's की प्रटनिस संटर अब बात करें नहीं के और ग्रशी बहुत ही आगे हैं वसी की शॉज समझेंस की बात करें यहां और यहांपर शाप्स पोर्स मों मिलता है . तक का मिलता है, extent में, ultra buzz में 85% मिलता है, दो में similar आपको accuracy मिलती है, और उसी के साथ साथ sensors की बात हम करें, to axolometer, optical hearted sensor, jazz sensor, यह सब basic sensor मिल जाते है, extent में आपको alexa blade-in मिल जाते हैं, but ultra buzz में even AI voice assistant का option या voice assistant भी नहीं दिया गया, तो यह मिर को flaw लगा, अब बात करें extra features की तो smart notification आप receive कर सकते हो quick reply का option आपको मिल जाता है ultra buzz में साथ में calling feature मिल जाता है जो कि बहुत ही बड़ा एक feature है extend में ऐसा की option नहीं मिलता vibration तो आपको alerts मिल जाएगे call ready call cut mute कर पाओगे ultra buzz में अभी आपको एक issue आ सकता है लब notification issues तो उसमें कहीं ना कहीं जब हम call करते हैं किसी को number safe भी होता है आपके phone में तो उसके बावजूद भी नाम नहीं आता है वहाँ पे number रिशो करता है यह थोड़ा सा flow है full touch में ले दोनों में smooth है यहाँ पे ultra buzz का ज़्यादा स्मूद है यह थोड़ा सा लेकरती अलाम क्लॉक स्टॉप वॉच्च का उप्शन भी मिल जाता है जो कि एक एड़े ड़ांटेज है श्टॉक्स मतलब जो भी आप इंवेस्टमेंट करते हो तो उसमें स्टॉक्स में आपका शो करता है और अल्ट्राबस में यह एक एड़े ड़ांटेज है जब आपका फून आपके नेट से कर सकते तो यह मेरे को फ्लॉ लगा इस शीज का और साथ में टिपिकल यूए मिल जाता है एक्स्टेंड में अल्ट्राबस में कॉस्टम यूज किया गया है सिंगल बिटन कंट्रोल दोनों मिलता है और गेस्टर्स का आप यूज कर सकते हो अप डाउन लेफ्ट्राइज सार आर टक टाइम लेता है तो एक्स्टेंड में फास्ट चारजिंग का सपोर्ट भी है और इसे के साथ साथ 12 दिन का रंटाइम क्लेम करती है और अल्ट्राबस आपका 10 दिन का रंटाइम करती है Magnetically चारज कर सकते हैं दोनों ही वाचिस को बट में रिकमेंड करता हूँ 15 से 20 या 25 वाट के चारजर से ही चारज करो उससे ज़ादा अगर आप चारज करते हैं तो में भी प्राबलम हो सकती है आपकी वाच खराब हो सकती है और लॉंग टरम Actual use की बात करते हो सारे किसाल नोटिफिकेशन कर दोगे तो 8 दिन का रंटाइम मिल जाएगा Extend से और Ultra Buzz में 6 दिन का रंटाइम मिल जाएगा बट अगर आप heavy use करते हो Ultra Buzz से Calling Walling भी कर रहे हो तो देड़ से 2 दिन का ही मिलने वाल है और Extend में आपको 6 दिन का मिल जाएगा Main Features की बात आती है तो HR Monitor मिल जाता है SP to L Monitor का उप्शन है Sleep Track कर सकते हो Calorie Burn Steps Tracking का उप्शन है Sedentry Reminder मिल जाता है और guys Breathe Relax का मोड भी देखने का मिल जाता है तो Main Features में दोनों में अच्छा काम किया गया है और जैसे की Stress Monitor आपको Ultra Buzz में और Extra मिल जाता है जो कि Extend में नहीं है मेरे कहल से Extend में भी है तो आप मेरे को Confirm कर देना अगर आपके पास है Extend तो आप मेरे को बता देना वैसे तो Ultra Buzz थोड़ी सी Slim भी लगती है as compared to Extend Extend थोड़ी सी ज्यादा आपको मोटी लगेगी इन हैंड फील वाच का वेट है Extend का स्लाइटली ज्यादा है Ultra Buzz से 22 mm स्ट्रेप सही तो आफ्टर मार्केट का भी आप यूजान कर पाऊगे उसी के साथ साथ Silicon Strap की क्कॉलिटी है तो Skin friendly Metal का यूज किया गया दोनों ही वाचेज में वाच डैल और बेस जो है Polycarbate का मिल जाता है दोनों में तो कहने चाहूंगा Metal का डैल होता तो और भी बेटर था बट अवर राल यहाँ पर क्कॉलिटी गुड मिल जाती है बैश नहीं काऊंगा प्राइसिंग की बात करते है अब यहाँ पर आपको अभी ऑन ओफर 2992 या 2992 मिल रही है अल्ट्रा बज आपकी 2974 की मिल रही है तो अप्रॉक्सिमेटली यहाँ पर 700 रुपय का डिफरेंस है 700 या 680 रुपय का करीब करीब तो 680 रुपय देने बेटर है अल्ट्रा बस के लिए या नहीं? Yes, definitely better है अगल आपको falling feature चीए, बड़ी display चीए, display की sharpness बेटर चीए, peak brightness बेटर चीए, sports mode चीए, accuracy slightly better चीए और features जैसे की stock वाला option वो extra चीए तो आप quick reply option चीए तो अल्ट्रा बस के लिए definitely जा सकते हो, इतने सारे features आपको 650-680 रुपय एक्ट्रा एड करने पे मिल रहे हैं तो obviously बात है अल्ट्रा बेटर है as compared to extend, extend उन लोगों के लिए जिनको Alexa built-in वाला feature चीए, that's it और तो features सारे के सारे ultra bus में मिली जाते हैं, तो overall यहाँ पे मेरा vote जाते है ultra bus को, और यही था मेरा deep bound comparison, vote watch extend versus color fit ultra bus के लिए, अगर आपका query दोनों watches के regarding कुछ रहता है तो ज़रूर आप मेरे से comment box से पूछ सकते हो, चैनल को subscribe को ना मत भूलना, बेल आकन कॉल करते हो, साथ में आप सबी से अगली वीडियो में दे लाएं, बबाई